Hello friends, Rail Life edu में आपका स्वागत है। आई होप आप सभी लोग ठीक होंगे। तो लंबे समय से डिमांडिंग थी कि सर मेडिकल पे एक वीडियो बनाइए और कैसा आपका मेडिकल रहा, बहुत सारे क्वेश्चंस आ रहे थे और भी बहुत सारे क्वेश्चंस थे आप लोग के मेडिकल को रिलेटेड। तो आज सभी का आंसर दे दूँगा एक ही वीडियो में, तो बने रहिए वीडियो में। अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन के बटन को प्रेस कर लिए ताकि पल पल की जो अपडेट्स हैं आपको मिलते रहे। और तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो सबसे पहले मैं आप लोग को बताऊंगा कि जो मेडिकल की जो प्रोसेस है वो शुरू कहाँ से होती है, फाइनली इसकी जो डेट होती है कहाँ से आती है, क्योंकि जो मेडिकल की जो प्रोसेस होती है वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के जब नोटिफिकेशन आता है आप लोग को कि इस दिन से आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, तो उसी के साथ मेंशन होता है कि नीचे कि आप लोगों का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन बाद मेडिकल होगा, तो आप दो तीन दिन का मतलब बोरिया बिस्तरा बाँध के आएँ। और मेडिकल हॉस्पिटल्स में सारा खर्चा अपना ही होता है, ऐसा नहीं कि आपको वहाँ से कोई कैंटीन फैसिलिटी मिलती है, तो खुद ही खर्च करना पड़ता है। तो दो तीन दिन का एस्टिमेट लगा के चलिए, अगर जैसे कल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है तो दो दिन तो मान ही लीजिए, और दो तीन दिन का रहता ही है सफ़र। तो मेरा जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था वो गोरखपुर में हुआ था। है, गोरखपुर का एक वो है ऑफिस है, या कह सकता है कि हॉल था एक, बहुउद्देशीय हॉल था वहाँ एक, तो वहाँ मेरा हुआ था। तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के टाइम पे आ, हम लोगों से आ, जो <clears throat> फ़ीस ली थी, मेडिकल फ़ीस उसी वक्त ले ली जाती है। तो सोलह रुपये मेडिकल फ़ीस ले, ले ली जाती है, सिक्सटीन रुपीज़ मेडिकल फ़ीस ले ली जाती है सुबह में ही। तो आप लोग का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है तो फिर शाम को आप लोग को बुलाया जाता है। तो एक एक करके आप लोग को मेडिकल स्लिप दी जाती है। असल में मेडिकल स्लिप कुछ नहीं होती है, एक पर्चा होता है जो उसमें आप लोग की डिटेल्स, आपका रोल नंबर, रजिस्ट्रेशन नंबर, आपका नाम, आपके माता पिता का नाम, और प्लस सबसे ज़रूरी बात उस पर आपका आइडेंटिफिकेशन मार्क्स होता है कि आपका क्या आइडेंटिफिकेशन मार्क है, वही मार्क जो आप लोग मेंशन करते हैं एप्लीकेशंस में। तो वो खुद भी देखते हैं कि है नहीं है, तो श्योरिटी करके ही भेजते हैं, क्योंकि इसलिए भेजते हैं, आप खुद ही सोचिए कि डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आप बैठेंगे, उसके बाद आप मेडिकल पे कोई आपकी जगह और बैठ जाए तो ये चीज़ ना हो, इसलिए वो आपका मार्क देखते हैं, वहाँ भी देखते हैं, वहाँ भी कंफर्म करते हैं रेलवे हॉस्पिटल में डॉक्टर कि यही हाँ जेन्युइन बंदा है नहीं है। तो मेडिकल फ़ीस जमा करने के बाद हमें एक स्लिप दे दी जाती है और हमें बता दिया जाता है कि इस हॉस्पिटल में आपका वो डिवीज़न की, यानी जब आप डिवीज़न की प्रेफरेंस भरते हैं वहाँ जाके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के दिन, तो उस हिसाब से आप लोग को अलॉट कर दिया जाता है। तो मुझे इज्जत नगर अलॉट कर दिया गया था। मेरा जो घर पास पड़ता था, इज्जत नगर के आसपास पड़ता था, तो मुझे इज्जत नगर हॉस्पिटल, रेलवे हॉस्पिटल दे दिया था। तो वहाँ से मैंने ट्रेन पकड़ी। तो मुझे कहा गया था कि आप सुबह नौ बजे वहाँ रिपोर्ट करिए। तो वहाँ से मैंने ट्रेन पकड़ी गोरखपुर से, तो मैं सुबह छः बजे पहुँच गया था अपना बरेली इज्जत नगर। तो नौ बजे मुझे रिपोर्ट करना था, तो बहुत सारी चीज़ें उसमें मेंशन करी गई थी। आप लोग को मैं हर चीज़ बताता हूँ। तो मोटा मोटा तरीके से आप देख लीजिए किस तरीके से एक मेमो दिया जाता है। इस तरीके से एक मेडिकल मेमो होता है। ये तो खाली आप लोग को एग्जांपल की तरह दे रहा हूँ। तो ये एक तरह का मेडिकल मेमो होता है जिसमें आपका नाम लिखा जाता है और नीचे आप लिखे आइडेंटिफिकेशन मार्क लिखा जाता है, देख सकते हैं आप। नीचे आइडेंटिफिकेशन मार्क्स आपका लिखा गया है कि इसमें इसका कट मार्क्स है फोरहेड पे और मोल है एक लेफ़्ट साइड ऑफ़ चेस्ट करके। तो ये सब लिखा जाता है। आप लोग बता सकते हैं कि अपना आइडेंटिफिकेशन मार्क अगर आपने आ, कोई गलत मार्क दे दिया है तो आप वहाँ ठीक कर सकते हैं उसको। ऐसी कोई डरने वाली ज़रूरत नहीं है मार्क्स को लेके। तो मेडिकल जो मेरा हुआ था वो हुआ था रेलवे मंडल चिकित्सालय पूर्वोत्तर रेलवे इज्जत नगर में। तो सुबह बेसिकली कहा गया था कि आप लोग खाली पेट मेडिकल करवा लीजिएगा। तो खाली पेट थोड़ा सा मैंने खाना भी नहीं खाया था, हल्का ही खाना खाया था। आ, क्योंकि मेडिकल तो मेरा देर में हुआ, लेकिन उन्होंने समझाया था कि आपने खाली पेट तो लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं, मेडिकल देर में हुआ, ग्यारह बजे बाद हुआ। तो सुबह मैंने हल्का फुल्का नाश्ता कर लिया था कि मुझे लगा कि अगर शुगर टेस्ट होगा तो क्या आफ्टर मील या ज़्यादा वो लोग समझेंगे कि शुगर प्रॉब्लम है, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ था। तो यहाँ मेरा मेडिकल परीक्षण हुआ था। सुबह हम गए तो जो हमें मेडिकल स्लिप दिया गया था, करीबन हम तीस लड़के, तीस इकतीस लड़के थे और उसमें से नौ दस लड़कियाँ भी थी। तो टोटल करीबन चालीस बयालीस लोग हम थे उस बैच में। तो पूरा एक बैच को भेजा गया था वहाँ पे पहले दिन। तो वहाँ हम गए तो हमने अपनी स्लिप पहले जमा करी, वहाँ जो स्टाफ था उसको स्लिप जमा करी। तो जिस हिसाब से हमने स्लिप जमा करी उस हिसाब से हमें, उसी प्रेफरेंस के हिसाब से हमें बुलाया गया। तो धीरे धीरे चीज़ें हुई। तो क्या क्या चीज़ें हुई मैं आप लोग को हर चीज़ बताऊंगा कि क्या चीज़ हुई शुरू से। तो हमें मेडिकल स्लिप जो दी गई थी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद वो हमें जमा कर दी है और वहाँ पे डॉक्यूमेंट <clears throat> जमा हो गए थे। तो थोड़ा देर हमें वेट करने के लिए कहा, करीबन एक आध घंटा हमने वेट करा कि हमारा मेडिकल कब से होगा। तो एक आध घंटा हमें वेट करना पड़ा क्योंकि नौ बजे से हमने जमा कर दिया था, नौ उसके बाद हमें वेट करना, पता नहीं चला टाइम का इधर से उधर एक क्योंकि हॉस्पिटल में ऐसा तो है नहीं कि एक ही जगह सब चीज़ हो, तो इधर उधर बहुत भागा दौड़ी करनी पड़ती है, तो इस वजह से टाइम पता नहीं चला। तो देख सकते हैं इस तरीके से एक वेटिंग रूम टाइप का था वहाँ पे। तो इस तरीके से हम भी बैठे हुए थे सारे लड़के, इसी टाइप का एक रिसेप्शन टाइप का था हॉस्पिटल में। तो सारे लोग बैठे थे और बाकी लोग भी आते रहते हैं रेलवे हॉस्पिटल में, जिनको रेगुलर अपना काम होता है मेडिकल के लिए। ऐसा नहीं कि सिर्फ आप ही आप होंगे वहाँ, बल्कि बल्कि जो आम पब्लिक होती है वो भी आती रहती है। तो इस वजह से थोड़ा सा लेट हो जाता है डॉक्टर्स को भी। तो सबसे पहले हम लोग को बुलाया गया, जो एक्सरे रूम था वहाँ हम लोग को बुलाया गया और नंबर वाइज हम लोग को बाहर खड़ा कर दिया गया और नंबर से हम लोग को बुला रहे थे। तो इस तरीके की एक मशीन होती है, आप देख लीजिए स्क्रीन पे किस तरीके की मशीन होती है। ये एक मशीन होती है, इसके सामने आप लोग को खड़ा करना पड़ता है। तो आप लोग इस तरीके से खड़ा हो जाते हैं, अपनी चेस्ट उस पर लगा देते हैं। तो कुछ देर बाद यानी दस पंद्रह सेकंड के बाद आपसे कह कह दिया जाता है कि आपका हो गया। फिर आ, वो आपको बाद में देते तो नहीं है एक्सरे, वो खुद ही वहाँ से चला जाता है जहाँ उनको भेजना होता है एक्सरे।
तो एक्सरे आप लोग को भेज देते हैं। तो इस तरीके की मशीन होती है, खड़ा उसमें रहना पड़ता है। तो एक्सरे होने के बाद बहुत सारे कैंडिडेट अदर जोन्स में जहाँ थर्टी प्लस एज के थे, वहाँ उन लोग का यूरिन टेस्ट हो रहा था। लेकिन किसी किसी जोन में ऐसा देखा गया है जो थर्टी से नीचे भी थे, उनका भी यूरिन टेस्ट हुआ है, लेकिन मेरे डिवीज़न में नहीं हुआ था। हम लोग का यूरिन टेस्ट नहीं हुआ था क्योंकि हम पे सारे जो बच्चे थे वो थर्टी से नीचे थे और किसी का भी यूरिन टेस्ट नहीं करा गया, यूरिन सैंपल नहीं किया गया। बेसिकली जो यूरिन सैंपल लिया जाता है वो क्यों लिया जाता है? आपके उसमें ब्लड देखा जाता है, आपका प्रोटीन देखा जाता है और इसमें ग्लूकोज का कितना है, पीएच कितना है आपके उसका जो आप यूरिन का वो देखा जाता है। तो इसलिए ये टेस्ट हमारा तो नहीं हुआ था। तो बहुत सारे जोन्स में ईसीजी भी करवाया गया, लेकिन हमारे जोन्स में ईसीजी नहीं हुआ, तो मेरा ईसीजी भी नहीं हुआ। ईसीजी बेसिकली जो हार्ट की जो फंक्शन होती है उसको चेक करने के लिए किया जाता है कि आपका हार्ट सही तरीके से फंक्शन कर रहा है, यानी कोई हार्ट से आपको प्रॉब्लम नहीं है हार्ट संबंधी। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं, आपके चेस्ट पे एक ये पिन टाइप की लगाई जाती हैं, चिपका दी जाती हैं और वहाँ से आपका एक देख सकते हैं प्रिंट हो रहा है वहाँ पे। तो ईसीजी इस तरीके से ईसीजी मशीन से आपका हार्ट का जो फंक्शन है, रेट है, वो अच्छे से बाई डायग्राम निकल आता है। तो ये हमारा नहीं हुआ था। बाकी अदर जोन्स में सुनने में आ रहा था कि ईसीजी भी करवाया गया, लेकिन हमारा कोई ईसीजी नहीं हुआ था। अब बात करते हैं ग्लूकोज लेवल की, यानी शुगर टेस्ट की। तो शुगर टेस्ट भी हमारा नहीं हुआ था क्योंकि शुगर की प्रॉब्लम बेसिकली उनको रहती है जिनके जो ओवर एज होते हैं उनको ज़्यादा रहती है शुगर की प्रॉब्लम। लेकिन आजकल की जो जीवन शैली है उसमें कुछ नहीं कहा जा सकता कि किसको शुगर लेवल है किसको नहीं है। तो ये शुगर टेस्ट भी नहीं हुआ था, लेकिन बाकी अदर जोन्स में शुगर टेस्ट भी कराया गया, ये सुनने में आ रहा था उस टाइम पे। तो लेकिन हमारा कोई शुगर टेस्ट नहीं हुआ। बेसिकली जो शुगर लेवल चार्ट होता है, देख सकते हैं ब्लड शुगर कितना होना चाहिए। तो नॉर्मल आपका होना चाहिए, या आप फास्टिंग पे हैं तो सेवेंटी होना चाहिए, मैक्सिमम हंड्रेड होना चाहिए। और अगर आपने खाना खा लिया है तो वन फोर्टी तक हो सकता है आपका। और अगर आप डायबिटीज़ के पेशेंट हैं तो आपका वन ट्वेंटी सिक्स मिनिमम, उससे नीचे वन ट्वेंटी सिक्स ऐसा और दो घंटे आप अगर मील करते हैं, खाना खाते हैं तो उसका तो दो सौ से ऊपर जाने के आपके चांसेस हैं। तो देख सकते हैं कितना आप लोग का रहता है। तो बात करते हैं अब टेस्ट की। तो मेरा अगला टेस्ट जो हुआ था, इस तरीके की एक मशीन थी, उसमें डॉक्टर बैठा हुआ था। तो उसने ऐसे आँखें सामने करने के लिए कहा, तो उसने आके टेस्ट करी। बेसिकली ये लोग चेक करते हैं कि आपने कुछ ऑपरेशन तो नहीं करा है आँखों से, या कोई लेजर तो नहीं लगवाया, या कोई आँखों में लेंस तो नहीं पड़वाया। तो ये सब चीज़ें चेक करते हैं इस मशीन से। तो थोड़ा देर का ही टेस्ट था, तो सबको बारी बारी से बुलाया गया इस टेस्ट के लिए और ये टेस्ट करवाया गया। डॉक्टर के पास इस तरीके की मशीन थी, तो आँखें उसने चेक कर ली अच्छे से। गर्ल्स बॉयज़ दोनों का हुआ ये टेस्ट। तो थोड़ा सा समय लगा इसमें। तो और यहीं पर ही आपका आइडेंटिफिकेशन मार्क्स भी चेक होता है, डॉक्टर आइडेंटिफिकेशन मार्क भी चेक कर लेता है आपका, हाँ ठीक है नहीं है। तो बाकी वो अपनी जो प्रोसेस है वो करते रहता है, लिखते रहता है उसको।
और बहुत सारे बच्चे पूछ रहे थे, सर, वज़न और हाइट चेक होता है? तो वज़न और हाइट चेक नहीं होता है। मेरा कोई वज़न हाइट चेक नहीं हुआ था तो कि आपकी हाइट इतनी है। तो सभी हाइट के बच्चे अलाउ हैं और सभी तो वज़न थोड़ा सा आप लोग को पीईटी में दिक्कत कर सकती है, लेकिन ऐसा कोई वज़न से कोई प्रॉब्लम नहीं है। मोटे तगड़े सभी थे उधर। तो तो आँखों के लेज़र टेस्ट के बाद हम लोग को अंदर बुलाया गया। थोड़ा सा हम लोग को बाहरी कपड़े उतारने के लिए कहा गया था कि आप लोग कपड़े उतार लीजिए। तो हम लोग सभी अंडरवियर में थे तो लड़कियाँ अलग बैठी हुई थी तो लड़कों को अलग कर दिया था, थोड़ा सा उनको साइड कर दिया था। तो लड़कों से कहा कि आप लोग अंडरवियर में अपने कपड़े वपड़े सब उतार लीजिए, अंडरवियर में बैठे रहिए। तो हम सब लोग अंडरवियर में बैठे हुए थे। तो अंदर जाते ही सबसे पहले आ, उन लोगों ने हमें थोड़ा सा स्क्वाट करा इस तरीके से, थोड़ा सा उठक बैठक करवाई। तो उसका जो डॉक्टर बेसिकली हमारा जो मेडिकल हुआ था वो फीमेल डॉक्टर ने करा था, लेकिन उसका जो असिस्टेंट था वो सारी चीज़ें कर रहा था। मैडम उल्टी दिशा में यानी मुँह उधर करके बैठी हुई थी, वो इधर को चेक कर रहा था हमारे पार्ट्स यानी प्राइवेट पार्ट्स। तो इस तरीके से थोड़ा बहुत हमने उठक बैठक करवाई, थोड़ा सा पाँव नोकनी और फुट जो टेस्ट होता है वो भी कराया, आप लोग को दिखा देता हूँ। तो बेसिकली ये टेस्ट जो होता है यानी जो फ्लैट फुट का जो चेक होता है, तो ये बेसिकली वो आपको जब कहता है कि लेट जाओ, एक स्ट्रेचर टाइप का होता है वहाँ पे, यानी कह सकते हैं बेड जैसा, तो वहाँ पर आपको लेटा देता है और इस बीच वो आपके चेक कर लेता है फ्लैट फुट। तो फ्लैट फुट चेक करने का और भी बहुत सारी चीज़ें चेक करता है वो, लेकिन वो बताता नहीं है असिस्टेंट कि क्या उसने, तो और थोड़ा पाँव सीधे करने के लिए कहा, तो बस थोड़ा सा हाथ आगे करने को कहा, तो ये सब चीज़ें उसने हाथ और पाँव चेक कर लिया। बाकी जो नोकनी होती है वो चेक कर लिया था उसने फटाफट अपने उसमें कि टेढ़े हैं नहीं है। ज़्यादा अगर टेढ़े होते हैं तो प्रॉब्लम होती है, अगर थोड़ा बहुत टेढ़ है तो कोई दिक्कत नहीं है, थोड़ा बहुत तो सभी में होती है, लेकिन अगर ज़्यादा ही टेढ़ है तो दिक्कत करते हैं, नहीं तो ऐसे कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ग्रुप डी के मेडिकल में, तो थोड़ा बहुत चल जाता है, देख सकते हैं आप। तो इसमें जो ज़्यादा अगर हो तो, तो दिक्कत होती है। तो इस तरीके से अगर आपका है तो ये बहुत दिक्कत वाली बात है, नहीं तो थोड़ा बहुत तो चलता ही है, देख सकते हैं स्क्रीन पे इस तरीके से अगर है तो। साथ ही साथ में उसने हाइड्रोसिल भी चेक कर लिया था। आ, उसने कहा पीछे मुड़ा, तो उसने थोड़ा सा खांसने के लिए कहा, तो मैं खांसा, तो उसने मेरे नीचे चेक कर लिया था प्राइवेट पार्ट, तो है नहीं है, तो मुझे कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं थी हाइड्रोसिल की, तो ठीक था। टेस्टीज उसने चेक कर ली थी, तो उसके बाद उसने फिर ठीक बोला और फिर मैडम के पास भेज दिया। मैडम उस तरफ को मुँह करके बैठी थी, तो मैडम के पास गया, तो फिर मैडम ने टेस्ट लेना शुरू करा। तो मैडम ने कौन-कौन से टेस्ट लिए मैं आप लोग को बताता हूँ। तो बेसिकली इस तरीके से एक बॉक्स होता है वहाँ, जैसे भी आप सरकारी हॉस्पिटल में भी जाएंगे तो आप लोग जब आँखें टेस्ट कराएंगे तो सेम वही प्रोसेस होता है जो सरकारी हॉस्पिटल में होता है। तो आप कहीं से भी आँखें टेस्ट करा सकते हैं। तो वो आपको बैठा दिया जाता है आगे सामने, तो पूछा जाता है करीबन मान लीजिए कि बीस फीट की दूरी पर मैं बैठा हुआ था तो मुझसे पूछा को आप, आपको कौन सा दिख रहा है? तो मुझे सिक्स बाई सिक्स वाला दिख रहा था। तो बोला इसको, आपसे ऐसा बोला जाएगा कि आप पढ़िए तो आप वही पढ़ेंगे जो आपको दिखेगा। तो हाँ आप पढ़िए तो नीचे से मैंने पढ़ना स्टार्ट करा। तो उसने कहा, ये दिख रहा है? मैंने कहा हाँ ये दिख रहा है। तो इसको पढ़ो। तो ये लाइन दिख रही है। तो मुझे सिक्स बाई सिक्स वाली लाइन मैंने पढ़ी तो उसने कहा, ठीक है। फिर उसने एक सी चार्ट जैसा होता है तो तो वहीं पर ही आपको बैठा के एक मैडम एक सी का मुँह होता है, सी का मुँह तो आपको सी का मुँह पूछती है कि कहाँ कोई सी का मुँह है। पहले आपकी दोनों आँखें खुली रहती हैं तो पूछती रहती है कि ये सी है, घुमाती रहती है उसको, एक गोल घुमाने वाला होता है मैडम के पास तो पूछती रहती है सी का मुँह किस तरह को खुला है। तो मैंने कहा, मैडम इस तरह को खुला है। तो और बोली, आप बताओ। तो बेसिकली दिक्कत ये होती है, जब आपकी दोनों आँखें खुली रहती हैं तब तो आप उसको बता पाते हो, लेकिन मैडम बोल देती है कि एक आँख बंद करो आप अपना। तो एक आँख मैंने जब बंद करा तो हल्का सा ब्लर मेरा हो गया था, लेकिन फिर ठीक हो गया था। तो मैडम बोली, अब बताओ सी का मुँह किस तरीके को खुला है? तो आप मैडम कहती है कि इस तरीके को तो आपको थोड़ा सा कंफ्यूज करने की भी कोशिश करती है, नहीं नीचे की तरफ को खुला है, आप गलत बता रहे हो। तो लेकिन आप अपने आंसर पे डटे रहो, डटे रहोगे तो ठीक रहेगा, नहीं तो आप आंसर चेंज कर दोगे तो उसको समझेगी कि आप झूठ बोल रहे हो। तो आपको अपने आंसर पर डटे रहना है। सी का मुँह जिस तरीके को, जिस तरीके को खुला होगा तो आपको उसी तरीके को बोलना है। अगर वो कह देंगे कि नहीं नीचे को है तो अपने आंसर पे रहना है। तो वही उन्होंने मेरे साथ भी करा था, तो मुझे कंफ्यूज करने की कोशिश करी कि नहीं इसी तरह को सी का मुँह नीचे को आप झूठ बोल रहे हैं। तो आँखों के टेस्ट होने के बाद, यानी जो डिस्टेंट और डिस्टेंट विज़न था वो चेक होने के बाद मैम ने इस तरीके से ब्लड प्रेशर चेक करा। तो मेरा ब्लड प्रेशर बहुत हाई हो गया था। और भी बहुत सारी चीज़ें चेक करती हूँ, कहती हैं कि लंबी साँसें लो और छोड़ो। तो नॉर्मल जो चेकअप उनका होता है, तो बोला लंबी साँसें लीजिए और छोड़िए। तो और ब्लड, बाकी ब्लड प्रेशर चेक करा तो थोड़ा ब्लड प्रेशर मेरा हाई था, क्योंकि सुबह से एक तो गर्मी इतनी थी वहाँ पे और पानी पे पानी पिए जा रहा था, तो इस वजह से भी थोड़ा पहली बार इतना मेडिकल पे गया था तो थोड़ा सा डर भी था। तो प्रेशर थोड़ा सा रिलैक्स हो जाइए, कोई डरने वाली बात नहीं है, सब कुछ ठीक है। तो थोड़ा सा उन्होंने हाँ तो सपोर्ट करते हैं वहाँ स्टाफ, ऐसा नहीं है। हाँ, मैम मैम जो होती हैं सपोर्ट करती हैं, जो मेल डॉक्टर हैं वो सपोर्ट करते हैं। तो रिलैक्स होकर उन्होंने मेरा ब्लड प्रेशर फिर चेक करा तो थोड़ा सा कम हुआ। तो उसके बाद फिर आप लोग का नियर विजन चेक होता है, तो एक कॉपी रखी रहती है मैम वहाँ पे, तो उन्होंने बोला इसको पढ़िए। तो मैंने सबसे जो छोटे अक्षर थे वो पढ़े, तो उसमें अच्छा छोटे से बड़े की तरह अक्षर ऐसे ही आपको देख सकते हैं जैसे स्क्रीन में लिखा है, छोटे साइज़ से बड़े साइज़ की तरफ अक्षर लिखे हुए थे। तो उन्होंने मैंने छोटे साइज़ में अक्षर पढ़ा और उसमें कहा मैडम कह रहे ठीक है। फिर मेरा हुआ कलर ब्लाइंडनेस वाला टेस्ट, जिसे इशारा टेस्ट भी कह सकते हैं। तो इशारा टेस्ट किस तरीके से होता है मैं आपको बताता हूँ।
तो बेसिकली ये होता है इशारा टेस्ट। आपके आगे एक बुक रखी रहती है तो बुक में फटाफट पन्ने होते हैं तो वो पलटाते रहते हैं। तो असिस्टेंट भी वहीं पर ही था तो असिस्टेंट फटाफट पलटाते जा रहा था पन्ने तो मैं पढ़ते जा रहा था। तो मेरे को तो कोई ऐसी प्रॉब्लम है नहीं, अगर आप लोग को प्रॉब्लम है तो जिन लोग ये नंबर पढ़ पा रहे हैं उनको कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर स्क्रीन पर आप नंबर पढ़ पा रहे हैं तो आप लोग को कलर ब्लाइंडनेस की कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मुझे भी नहीं थी तो ये टेस्ट भी पास कर लिया था। उसके बाद मैम जो जो टेस्ट पास होते जा रहे थे उसको लिखते जा रही थी। मैम के सामने एक पूरा ही फॉर्म होता है, यानी हर बच्चे का एक मेडिकल फॉर्म होता है तो उस पर लिखती जा रही थी जो जो चीज़ें मेरी थी तो उसमें डिटेल भरती जा रही थी और टेस्ट लेती भी जा रही थी और डिटेल्स भी भरती जा रही थी मेरी। बाकी हेल्प करने के लिए मैडम के बाद उनका असिस्टेंट था ही तो छोटे मोटे टेस्ट वो कराते जा रहा था। मैडम उसको इंस्ट्रक्शन देती जा रही थी कि ये टेस्ट कराओ, अब ये टेस्ट कराओ, ये कराओ, तो वो भी हेल्प कर रहा था मैम की। तो उसके बाद फिर दूसरे आगे सामने एक रूम पे लगे तो आँखों पे एक चश्मा पहना दिया। तो इस तरीके का चश्मा मुझे पहनाया गया। तो मैं मानता हूँ कि ये टेस्ट आँखों का सबसे मुश्किल टेस्ट था मेरे लिए। तो ये चश्मा मुझे पहनाया गया, तो इसमें एक साइड उन्होंने बंद कर दिया और एक साइड देखने के लिए बोल रहे थे। तो सामने वो लाइट दिखा रहे थे मुझे, अलग अलग ग्रीन, येलो, रेड, तीन लाइट उन्होंने मुझे दिखाई। तो पूछते जा रहे थे कि ये कौन सी लाइट है, ये कौन सी लाइट है और ये कौन सी लाइट है। तो इस तरीके से मुझसे पूछते जा रहे थे, यानी एक आँख बंद करके फिर दूसरा आँख बंद करके मेरा टेस्ट हो, हो, हो रहा था। तो मुझे कोई इसमें प्रॉब्लम नहीं हुई। उसके बाद फिर मैम ने एक डार्क अंधेरा जैसा हो जाता है थोड़ा सा, तो अंधेरा जब होता है तो उस पर फिर आपसे उसमें आपको आँखों पर लाइट लगाई मारी जाती है। तो पूछा जाता है कि ये कौन सी लाइट है। तो बेसिकली आँखों का ही रहता है रेलवे में ज़्यादा, तो कौन सी लाइट है तो उसमें मेरे को बताया गया। तो आपको कंफ्यूज भी करते हैं, नहीं ये लाइट नहीं है, हाँ ग्रीन लाइट है, आपको कैसे रेड दिख रही है, तो आपको कंफ्यूज करने की कोशिश करते हैं, लेकिन आपको कंफ्यूज नहीं होना है, आपको जो दिख रहा है वही बताना है। तो मुझे जो दिख रही थी लाइट मैंने वो बताया मैम को कि नहीं मुझे यही दिख रही है। तो इस तरीके से आप लोग को फिर एक चश्मा इसी तरीके से पहनाया जाता है, तो उसमें थोड़ा सा धुंधलापन दिखता है चश्मे से, तो वो चश्मे से साफ़ नहीं दिखता है आपको, धुंधला सा दिखता है। शायद वो चश्मे का जो आगे का जो मिरर था वो धुंधला सा था, तो धुंधले चश्मे से आप लोग को दिखाया जाता है। सामने फिर सिग्नल लाइट दिखाई जाती है, तो फिर पूछा जाता है कि ये कौन सी लाइट है। तो हर तरीके से आपकी आँखों का टेस्ट किया जाता है कि आपकी आँखें कोहरे में तो कैसे काम कर रही हैं, दिख रहा है नहीं दिख रहा है आपको। तो मैंने कहा था यस मुझे दिख रहा है। तो मुझे हल्का हल्का दिख रहा था, मुझे रेड दिख रहा था, ग्रीन दिख रहा था, येलो, तीनों लाइट दिख रही थी। तो बोली और इस तरीके से भी पूछते हैं कि किस तरफ को आपको लाइट दिख रही है। कभी-कभी वो टेस्ट करते हैं कि डायरेक्शन वाइज टेस्ट करते हैं कि इस तरफ को रेड, इस तरफ को लाइट दिख रही है, इस तरफ को लाइट दिख रही है। तो ये भी मैंने पास कर लिया था, मैंने बताया कि नहीं इस तरफ को मुझे दिख रहा है। जैसा मुझे दिख रहा था मैं वही बता रहा था जेन्युइन, मैं, मैं कोई ऐसे नहीं बड़ा चढ़ा के नहीं कह रहा था, बस मुझे जैसा दिख रहा था मैंने वो मैम को बताई। तो बोली आ, तो ये थोड़ा लंबा चला, तो बोली चलो ठीक है अब बैठो। तो मुझे फिर बैठाया, तो वो बैठाने के बाद मैडम फॉर्म फिल करने लग गई थी। तो फॉर्म फिलअप करने के बाद फिर उन्होंने मुझसे पूछा, बाकी मेरे पर्सनल डिटेल्स पूछ रही थी कि घर कहाँ है, कहाँ से आए हो, अच्छा ये वो करके इस तरीके से पूछ रही थी।
तो थोड़ा सा मुझे डर इस बात का था कि क्योंकि मैं डीवी से पहले जब घर से निकला था तो मैं ट्रेन में सोया नहीं था, बिल्कुल मुझे नींद नहीं आती है ट्रेन में जब मैं सफ़र करता हूँ। तो करीबन मैं दो तीन दिन से नहीं सोया था। तीसरे दिन जब मेरा मेडिकल हुआ तो मैं बिल्कुल नहीं सोया था। तो मान लीजिए कि कम से कम मैं जब मैंने वहाँ कमरा लिया तो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन गोरखपुर में मैंने कमरा लिया हुआ था, तो वहाँ भी मुझे नींद नहीं आई। तो करीबन अड़तालीस से बहत्तर घंटे से मैं नहीं सोया हुआ था। तो मेरी आँखें बहुत ज़्यादा थक चुकी थी और लाल भी हो गई थी मेरी आँखें। तो मुझे लगा था शायद आँखों में बाहर हो जाऊँ, लेकिन बाई लक ऐसा कुछ नहीं हुआ और मेरा आँखों का जो टेस्ट था वो सफल रहा। और बाकी चीज़ें भी थकान की वजह से थोड़ा सा तो कमज़ोरी जैसी भी महसूस हो रही थी, क्योंकि अगर आप प्रॉपर नींद नहीं लेते हैं तो उससे भी आपके शरीर में इफ़ेक्ट पड़ता है। लेकिन बाई लक सारी चीज़ें ठीक हुई, ऐसा कोई दिक्कत नहीं हुई मुझे। इस तरीके की एक मशीन होती है, आप देख सकते हैं, इस तरीके की मशीन होती है उनके बाद लाइट मशीन, तो वहाँ से लाइट निकलती है, बीम जैसा होता है लाइट का। तो पूछते रहती है मैम कि कौन सी लाइट निकल रही है, कौन सी लाइट निकल रही है, तो इस तरीके का एक लाइट होती है। तो इस तरीके से चेक करते हैं, देख लीजिए आप। आ, तो कहाँ ग्रीन, आपसे पूछा जाता है कि कितनी ग्रीन दिख रही हैं, तो अगर आपको दो ग्रीन दिख रही है तो आप दो बताओगे कि दो ग्रीन दिख रही हैं, एक लेफ्ट एक राइट। तो आपसे पूछेंगे कि आपको रेड कहाँ दिख रहा है, तो आप कहोगे नहीं रेड मुझे ऊपर दिख रहा है, और पूछेंगे कि बाकी लाइट्स। तो इस तरीके से आपको हर तरीके से वो चेक करते हैं कि लाइट्स दिखा के। तो मुझे हर, तो मैंने आपको लोग को ये भी दिखा दिया कि कहाँ ऐसे ये टेस्ट भी हुआ था। थोड़ा सा मैं आप लोग को बता दूँ कि कितने रेड हैं, कहाँ पर क्या है, ग्रीन येलो, तो इस मशीन से बताया जाता है। मैं आप लोग को मशीन दिखा देता हूँ, ये मशीन होती है इस तरीके से, तो लाइट दिखाती है डार्क रूम में। तो मेडिकल फिर कंप्लीट होने के बाद, इतनी सारी चीज़ें होने के बाद मेडिकल जब कंप्लीट हो गया तो फिर हमें बाहर खड़ा कर दिया गया, सभी को मैंने बैठा दिया। तो मेडिकल कंप्लीट होने के बाद हम लोगों से कहा गया कि वेट करिए जब तक सबका कंप्लीट नहीं हो गया। और चश्मा भी अलाउड है, आप देख सकते हैं चश्मा नोटिफिकेशन के रेल के नोटिफिकेशन में आप लोग को मैं दिखा दूँगा कि चश्मा कहाँ कितना तक ला। तो चश्मे वाले जो लोग आए थे वो भी बहुत सारे बच्चे थे उसमें, दो तीन बच्चे चश्मे वाले थे। तो चश्मे वाले से खास उन लोग को ज़रा एडवाइस दी जाती है कि आप अपने चश्मे का नंबर पता करें, जैसे चश्मे का आपको किस नंबर का चश्मा लगता है आप वो पता कर लें इस नंबर का चश्मा, क्योंकि वहाँ पे दिक्कत होती है अगर आपको चश्मा नंबर नहीं पता है तो चश्मा नंबर अपना पता कर लें कितने पावर का आपको लगता है। और चश्मा साथ लेके आएँ अपना, अगर आप चश्मा पहनते हैं तो चश्मा साथ लेकर आपको जाना है, डरना नहीं है कि चश्मा मुझे लगता है तो मैं चश्मा नहीं लेके जाऊँगा, तो चश्मा लेके जाना है। रेल में चश्मा अलाउ है, पोस्टरों के लिए आप देख सकते हैं रेल के नोटिफिकेशन में। तो ये है रेल का मेडिकल नोटिफिकेशन, जिसमें आप देख सकते हैं कि पोस्ट जो बी वन के लिए है उसमें आपका जो ग्लास होना चाहिए, जो पावर लेंस होनी चाहिए वो फोर डी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। साफ साफ इसमें मेंशन है कि फोर डी से ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए, तो इसमें आपका अलाउ है। और बाकी इससे नीचे में सभी में अलाउ है, देख सकते हैं। बी टू में भी आपका अलाउ है पावर ऑफ लेंसेज, और सी वन सी टू में भी आप ग्लास और विदाउट ग्लास काम कर सकते हैं। तो इसमें कुछ ऐसा नहीं है आपके उसकी, तो उसमें हो जाएगा आप लोग का। तो बच्चे पहनते हैं चश्मा, उनको डरने वाली बात नहीं है।
तो एक अपने साथ में था, उसको थोड़ा सा चश्मा उसको नहीं पा, उसको था तो चश्मा उसका लगवा दिया, उससे बोला कि आप इस नंबर का फटाफट चश्मा बना लीजिए। तो उसका चश्मा बना के उसका फिर आ, उस दिन तो नहीं हो पाया क्योंकि उस दिन टाइम बहुत हो गया था। मैम को मैम भी निकल गई थी जल्दी तो उससे बोला कि आप दूसरे दिन आइए। तो फिर उसका अगले दिन उसका मेडिकल हुआ, फिर मेरी उससे बात हुई तो वो बोल रहा था कि हाँ मैं फ़िट हो गया हूँ। तो आँखों में उसको फ़िट कर दिया था, बस आँखों का ही था उसका, तो उसको फिर चश्मा लगा के उसको फ़िट कर दिया था। तो और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं इसमें, जैसे कि मेडिकल फ़ीस आपको मैंने बता दिया कि सोलह रुपये मेडिकल फ़ीस पड़ती है और अदर कोई फ़ीस आपको नहीं देनी पड़ती है। तो मैंने कोई अदर फ़ीस नहीं दी, वहाँ कोई ऐसा पैसा नहीं दिया। बच्चे पूछते हैं कि सर मेडिकल में पैसा घूस चलती है, तो ऐसे मेरे को तो कोई ऐसा अनुभव नहीं है कि घूस चलती है। तो मुझसे सिर्फ सोलह रुपये लिए गए मेडिकल फ़ीस में और बाकी मेरा जो मेडिकल था वो लेडी डॉक्टर द्वारा लिया गया। तो काफ़ी अच्छी और सपोर्टिव थी लेडी डॉक्टर, तो अच्छे से बात कर रही थी। तो मेडिकल कंप्लीट होने के बाद आपको बाई नेम बुलाया जाता है, फिर आपको बताया जाता है आपका मेडिकल स्टैंडर्ड क्या है। तो हमें बताया गया एक एक करके, आपसे सिग्नेचर भी लिए जाते हैं। आपका जो मेडिकल हो जाता है तो आपके मेडिकल टेस्ट के फॉर्म में आपसे सिग्नेचर लिए जाते हैं और आपकी बेसिक डिटेल भी आप लोग से भरवाई जाती है। उसमें पूछा जाता है कि कोई शरीर पे आपका कोई मार्क है, कुछ आप एक मार्क्स होता है वो बचपन में लगाया जाता है, तो उसका तो वो मार्क्स मेरे से पूछ रहे थे कि है मार्क बॉडी पे, मैंने कहा सर मुझे तो नहीं है वो मार्क्स, जो जला का मार्क्स होता है एक भेज दिया जाता है, तो वो नहीं था मेरे पे। तो बोला ठीक है। तो बाकी जो असिस्टेंट होता है ये काम असिस्टेंट करता है, डॉक्टर जो होता है मेन काम करता है, बाकी काम करके चला जाता है। तो ये सारे काम असिस्टेंट करता है। तो असिस्टेंट बैठा हुआ था, मैडम चली गई थी, तो उसने फिर बताया बाकी चीज़ें, फॉर्म फिल करवाई, यानी बेसिक डिटेल आप लोग से भरवाता है वो। तो उसके बाद आपसे साइन लेता है नीचे, फिर आपको मेडिकल स्टैंडर्ड बताता है आपका। तो मैंने पूछा उससे कि मैं फ़िट हूँ, तो बोला हाँ सारे लड़के फ़िट हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, सभी फ़िट हैं और आपका मेडिकल स्टैंडर्ड ए टू है, तो मुझे कोई दिक्कत नहीं थी। बोला कि सभी फिट हैं, सबको आपको बता दिया था कि मेडिकल फिट है, तो सब खुश हो गए। उसके बाद आ, बोला सर हमें कुछ मिलेगा, कोई स्लिप विलिप मिलेगी? बोला नहीं, कोई स्लिप नहीं मिलेगी आप लोग को, आपका जो ये डॉक्यूमेंट है ये हम सीधे आरआरसी ऑफिस गोरखपुर भेज देंगे, हेडक्वार्टर यहीं से ही आप जाइए, आप बस रिजल्ट का वेट करिए। तो हम सब चले गए थे उसके बाद। तो करीबन शाम के छः बज गए थे, ये सब करते करते लेट ही हो गया था, शाम के छः बज गए थे। तो उसके बाद फिर मैं शाम ग्वालियर पैसेंजर ट्रेन पकड़ के अपने घर को चले आया था। तो लेट हो गया था मुझे, शाम तक का हो गया था। तो काफ़ी अच्छा अनुभव रहा मेडिकल का। और मेडिकल जब हो गया और जब बता दिया कि आप फिट हैं तो काफ़ी अच्छी खुशी हुई। तो बेसिकली ऐसी कोई जनरल प्रॉब्लम रहती नहीं है, बस थोड़ा सा आँखों का ही रहता है। अगर कोई सीरियस आपको प्रॉब्लम है तो तो उसके लिए आप लोग को थोड़ा सा रीमेडिकल दिया जाता है। जैसे आपका कोई ऑपरेशन बाय ऑपरेशन ठीक हो सकता है तो आप लोग को रीमेडिकल दिया जाता है। और रीमेडिकल के लिए अगर आपको लगता है आप फिट हैं और आपको रीमेडिकल कराना चाहिए तो आप हज़ार रुपये का एक चालान कटा सकते हैं। उसका मैं अलग से वीडियो बना दूँगा कि रीमेडिकल के लिए कैसे अप्लाई करते हैं। आपको लगता है तो आपको फिर उसके लिए पूरा एक प्रोसीजर होता है, मैं आप लोग को दिखा दूँगा कैसे होता है, क्या होता है। तो इस तरीके से चीज़ें होती हैं, तो कोई स्लिप आपको नहीं मिलती है। तो फिर बस घर को चले आए थे, उसके बाद फिर पैनल आ गया था और ज्वाइनिंग हो गई थी। तो मेडिकल की पूरी कहानी ये रही, तो काफ़ी अच्छा रहा मेडिकल। तो आप लोग भी कमेंट करिए अगर आप लोग को कोई मेडिकली प्रॉब्लम है। तो मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट ऐसी किसी इंपॉर्टेंट वीडियो पे।